चिन्ता सन्तानहन्तारो यत्पादाम्बुजरेणव स्वीयानां तान्निजाचार्यान् प्रणमामि मुहुर्मुहुः। यदनुग्रहतो जन्तुः सर्वदुःखातिगो भवेत्। तमहं सर्वदा वंदे श्रीमद्वल्लभनन्दनम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमामि हृदये शेषे लीलाक्षीराब्धिशायिनं लक्ष्मीसहस्रलीलाभिः सेव्यमानं कलानिधिं चतुर्भिश्च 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 त्रिभिस्तथा षड्भिर्विराजते योऽसौ पंचधा हृदये मम। आचार्य वाचा प्रणमामि भाष्य बंधु Subodhiniji इतराश्चयास्ता मत्स्वान्तागत्य कृपाप्लुतास्ता मदीय वाचां रचयन्तु अलंकृति। धर्म प्रोज्झित कैतवो अत्र परमो निर्मत्सराणां सतां वेद्यं वास्तवमत्र वस्तु शिवदं तापत्रयोन्मूलनं। श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वरः। सद्यो हृद्यवरुध्यते अत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिस्तत्क्षणात्। निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखाद् अमृतद्रवसंयुधं पिबत भागवत रसमालयं मुहुः अहो रसिका भूभावकाः। वेणुगीत के आज के प्रसंग में आज अपन जो है वो छठो श्लोक अपन ने पूरो कियो और आज सातवें श्लोक के प्रारंभ में, सातवें श्लोक के प्रारंभ करने से पूर्व महाप्रभु जी कुछ कारिकाएं बता रहे हैं। उन कारिकान को निरूपण को मैंने एक पीडीएफ आपके साथ शेयर की हो, आपको सबन को मिले हुए वो, तो वह चार्ट को आप देखोगे तो हमें सारी बातों को खुलासा हो जाएगा आपको। तो सबसे पहले अपन Subodhiniji देखें पेज नंबर 277 पे। पेज नंबर 277 पे Subodhiniji के वचन अनुवर्णनम एव आह लक्षणवतामिति त्रयोदश भी। अब देखो महाप्रभु जी क्या आज्ञा कर रहे हैं। महाप्रभु जी ये कह रहे हैं कि तेरह श्लोकंसु त्रयोदश भी अनुवर्णनम एव आह, अनुवर्णन को ही कहा जा रहा है। अनुवर्णन को अर्थ क्या हुआ है? जाने वर्णन कियो वा के पीछे अनुवर्णन, माने गोपीजनन ने जो वर्णन कियो वाको वर्णन शुकदेव जी कर रहे हैं, तो ये अनुवर्णन भयो। तो वह अनुवर्णन को ही यहाँ तेरह श्लोकन सु कहा जा रहा है। और तेरह श्लोकन को वर्गीकरण, तेरह श्लोक मतलब ये सातवें श्लोक से लेकर के उन्नीसवें श्लोक तक, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और उन्नीस, या ढंग से तेरह श्लोक हैं। तो आप तेरह गिन लोगे तो वो तेरह की तेरह श्लोकन में जो प्रतिपाद्य विषय है, माने जा बात को श्री महाप्रभु जी समझाना चाह रहे हैं, वाको महाप्रभु जी ने कारिकान में निरूपित कर दियो है। बाकी कारिका बना के समझा दियो है कि भाई मैं ये तुमको समझाने जा रहा हूँ। तो वो क्या आज्ञा कर रहे हैं कि रसद्वयार्थम द्वितयम वेणुपूरणम एकतः स्वच्छंद पाद गमन हेतुश्चापि तथा परः चतुर्भिः पीठिकैवं स्यात् षड्भिः वेणोस्तु वादनम। अब महाप्रभु जी कितनी सरलता से सब बात कह दे हैं और हमें अपन को समझने में। अब कह रहे हैं कि रसद्वयार्थम द्वितीयम, द्वितीयम, द्वितीयम नहीं हो, द्वितीयम नहीं, ये द्वितीयम नहीं है, द्वितीयम है। द्वितीयम मतलब दो, दूसरो नहीं, माने रस, दो रस को मतलब रसद्वयार्थम, रसद्वयार्थम को मतलब है द-, दो रस के वर्णन के लिए दो श्लोकन सु समझाया जा रहा है। तो वो दो श्लोक कौन से हैं? तो सातवां श्लोक और आठवां श्लोक, ये दो जो श्लोक हैं वो रस वर्णनार्थ आ रहे हैं। कौन से रस के वर्णनार्थ ये दो श्लोक आ रहे हैं? तो देखो सामने आपको वह चार्ट में आपको ये मिलेगा कि संयोग रस वर्णनार्थम धर्म सहित रस वर्णनम।
अब सातवें श्लोक में संयोग रस को वर्णन करने के लिए जो है धर्म सहित मतलब धर्म सहित मतलब संयोग और केवल मतलब ही प्रयोग, ये बात अपन अब कॉमन है। अब अपन वो टर्म वापरें तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। जब मैं धर्म सहित कह रहा हूँ तो संयोग की बात कर रहा हूँ, केवल रस की बात कर रहा हूँ तो विप्रयोग रस की बात कर रहा हूँ। तो वो आप व्यवस्था मन में समझ के चलियो। तो सातवें श्लोक में धर्म सहित रस को वर्णन है और आठवें श्लोक में मतलब च्यूत प्रवाल बरहत मुकुट पलाब्ज माला अनुप्रक परिधान विचित्र वेशो हो मध्ये विरेज तुरम पशुपाल गोष्ठ्याम रंगे यथा नटवरः क्वच गायमानौ। ये जो आठवां श्लोक है वासु विप्रयोग रस को वर्णन श्री गोपीजन कर रही हैं और वाको वर्णन शुकदेव जी कर रहे हैं, ये समझ। और वाक्य बाद वेणुपूरणम एकतः, वेणुपूरणम मैंने जो नौवां श्लोक है गोप्यः किमाचरादयम कुशलम स्म वेणु सुधामपि गोपिका नाम, ये जो श्लोक है नौमो श्लोक, वह नौवें श्लोक सु वेणुपूरण की बात समझाई जा रही है और वेणु पूजन समझाया जा रहा है। तो यहाँ वे कूजन और अधरामत पूर्व पूजन में भेद है, ये बात समझाई जा रही है नौवें श्लोक में। देखो महाप्रभु जी कितने व्यवस्थित है, यानी है मैंने कि महाप्रभु जी व्यवस्थित है, अपन भी चार्ट बना के समझाओ। <laughs> तो मैंने भी आपको चार्ट बना के आप लोगों को समझा दियो ताकि आपके हाथ में वो रेडी रेकनर रहे कि कभी भी मिलान करना हो तो वो बाकू रख लोगे साथ में तो बहुत अच्छा पड़ेगा समझने के लिए। तो खाली जो वेणु को एक पूर्ण करनो और वेणु को पूजन करनो, माने वेणु पूजन और अधरामत पूर्व पूजन में भेद है, ये बात यहाँ समझाई जा रही है। और दसवें श्लोक में, दसवें श्लोक में वृंदावनम सखी भुवि वतनोत कीर्तिम, ये जो श्लोक है, या श्लोक में स्वच्छंद पाद गमन को हेतु समझाया जा रहा है। जो महा ठाकुर जी ने स्वच्छंद अपने चरणारविंद सु जो गमन कियो है, वाको वर्णन दसवें श्लोक में आ रहा है। मैंने वो क्यों ठाकुर जी ने स्वच्छंद पाद गमन कियो, तो वाको आंसर यहाँ पे दिया जा रहा है कि स्वच्छंद लीला सिद्ध्यर्थम, स्वच्छंद लीला की सिद्धि के लिए आपने स्वच्छंद पाद गमन कियो है। ये वृंदावनम सखी भुवि वितनोति कीर्तिम, या श्लोक सु ये बात समझाई जा रही है। तो सात, आठ, नौ और दस, ये जो चार श्लोक है, या चार श्लोक सु देखो स्वच्छंद पाद गमने हेतु चापी, हेतु और चापी तथा अपरः। माने ये जो अपर है ना, ये अपर मतलब चौथा श्लोक। तो ये चार श्लोकंसु चतुर्भी ही पीठिका एवं स्यात्, यासु पीठिका बताई। आई समझ में? यासु पीठिका बता रहे हैं। वाके बाद वाके बाद मतलब पीठिका मतलब कैसे भाई कि दो रस, एक वेणुपूरण और स्वच्छंद वृंदावन विहार। देखो मैंने नीचे चार्ट में लिख दिया है, आपको वहां पे सरल पड़ेगा कि दो रस को वर्णन आयो, वेणुपूरण को वर्णन आयो और स्वच्छंद वृंदावन विहार को वर्णन आ रहा है। ये चार मिला के या को एक पीठिका कहा है। और के बाद ये महाप्रभु जी कह रहे कि षड्भी वर्णो षड्भी वेणोस्तु वादनम। षड्भी को अर्थ कह रहे हैं, षड्भी मतलब छह श्लोकंसु वेणो वादनम। षड्भी श्लोकंसु तो छह श्लोकंसु तो वेणु को वादन बताया जा रहा। वाह वादन को जो ठाकुर जी ने वेणु वादन कियो वा को वर्णन कियो जा रहे है। वेणु वादन है माने वेणु के विभिन्न विभिन्न प्रभाव और वेणु को जो असर है वो इन श्लोकन में बताया गया। बाकी बात सत्रहवां और अठारहवां जो श्लोक है, सत्रहवां मतलब पूर्णा पुलिंद उरुगाय पदाब्ज रागश्री कुमकुमेन दयिता स्तन मंडितेन, ये जो वाला श्लोक है सत्रहवां। और अठारहवां हंतायाम अद्रि अबला हरिदास वर्यो यद रामकृष्ण चरण स्पर्श प्रमोदः, ये जो अठारहवां श्लोक है, इन दो श्लोकन सु मने भक्ति रूप जो है चरण माहात्म्य को प्रकट कियो गयो है, भक्ति को स्थापन कियो गयो है। यासु भक्ति स्थापित भई, क्योंकि चरण जो हैं वो भक्ति मार्ग रूप हैं। इन दो श्लोकन में ठाकुर जी के चरणारविंद की महिमा को मंडन कियो गयो है। और उन्नीसवें श्लोक में विपरीततासु समाधान बताया है। और ये देखो महाप्रभु जी खुद कह रहे हैं कि द्वाभ्याम भक्ति है प्रतिष्ठा। द्वाभ्याम मतलब पेज नंबर 278 हो, Subodhiniji बांच रहे हो।
278 पे द्वाभ्याम मतलब सत्तारवें, सत्रहवां और अठारहवें श्लोकन सु भक्ति है प्रतिष्ठा, मतलब भक्ति की प्रतिष्ठा बताई है। अगर नहीं बताते च दो अन्यथा वर्णने दोषस्य, अगर वह भक्ति की प्रतिष्ठा नहीं बताते तो वर्णन में दोष आतो। अब अब ये सब मत पूछो क्या दोष आतो, अपन अभी देखेंगे Subodhiniji वगैरह, तो थोड़ी धीरज धरो। और वैपरीत्यात समाधानम, या के लिए विपरीतता सु समाधान कर रहे हैं, अन्यथा तो दूषणम स्यात्, अन्यथा तो दूषण हो तो। अच्छा, ये महाप्रभु जी ने क्या कह दियो, ये मैंने आपको सातवें श्लोक से उन्नीसवें श्लोक तक जो पूरा वेणुगीत है वहाँ की महाप्रभु जी ने एक झलक बतलाई है कि पूरे वेणुगीत में क्या-क्या वर्णन आने वाला है। अब या वर्णन को ध्यान में रख के जो भी श्लोक पढ़ो वह श्लोक के सामने जो वाको विषय है वो वाको प्रतिपादन वहां आएगा, तो ये तुमको ध्यान में रहे। या के लिए वो चार्ट हमेशा ही साथ में रखना चाहिए, एक पुस्तक में रख रखो वह चार्ट को। अब जो है पेज नंबर, पेज नंबर 277 पे लेखकार कह रहे हैं, देखो अब यहाँ में Tippani जी नहीं बिराज रही है तो गोसाई जी ने आके ऊपर कोई खुलासा नहीं किया है। अब नहीं खुलासा किया है तो अपन लेखकार की मदद ले। वो पुरुषोत्तम जी प्रकाश याली नहीं ले रहा हूँ कि वहां में जो वो तहसील प्रत्यय आ रहे है तो वो तहसील प्रत्यय समझावे के लिए फिर रामायण को गानी पड़ेगी, वो तहसील प्रत्यय क्या हुआ है वो सब, यानी वो वाकु मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। तो Lekh में अग्रे त्रयोदश श्लोक श्लोकार्थ उक्तौ, त्रयोदश जो श्लोकन को अर्थ को जो कहो वह में रसद्वयार्थमिति, रसद्वयार्थम मतलब मूल कारिका को वचन है, या लिए वो बोल्ड लेटर्स में है। रसद्वयार्थम इति रसद्वय निरूपणार्थम, रसद्वयार्थम को अर्थ कर रहे हैं कि रसद्वय के लिए मतलब रसद्वय के निरूपण के लिए दो श्लोक आए हैं। श्लोक द्वितयम, द्वितीयम नहीं द्वितयम, तृतीय द्वितीय ये दो और तीन के सूचक हैं, है ना।
दूसरों नहीं हो, दो की बात चल रही है। तो ये जो दो श्लोक आए हैं, वो रस द्वय के निरूपण के लिए आए हैं। एकस्मात् श्लोकात् वेणु पूर्णम निरूपितम। और एक श्लोक सु वेणु को पूर्ण निरूपित किया गया है, जो ऊपर है ही है, वचन आपको देख ही रहे हो। वेणु पूर्णम एक तो मतलब नौमो श्लोक। स्वच्छंद लीला सिद्ध्यर्थम पादानाम चरणारविंदानाम यद गमनम मतलब जो रमण कियो है, वाको हेतु भूमे है कीर्ति विस्तारो। वाको मने स्वच्छंद लीला, स्वच्छंद पाद के गमन को हेतु क्या है तो तो वो हेतु बता रहे हैं लेकर के भूमि पे कीर्ति को विस्तार, ये भूमि आपने कियो। हाँ? भूमि पे कीर्ति को विस्तार, ये स्वच्छंद विहार को पादगमन को हेतु है। अपर श्लोकोक्त तो अपर श्लोकोक्त तो मतलब कौन सो? दसवां श्लोक। एवं चतुर्भी पीठिका, ये तरह चार श्लोकन सु पीठिका सामान्यतः पदार्थ त्रय निरूपणम स्यात्। पीठिका में तीन पदार्थन को निरूपण आयो। कौन से तीन पदार्थ को? रस को, वेणु पूरण को और स्वच्छंद वृंदावन विहार को। इन तीन पदन को निरूपण आयो। मैं मान के चल रहा हूं आपको सब पंक्ति आ रही है समझ में, कोई कंठित ना हो तो पूछो गई। ततो विशेष तो निरूपणम, वाके बाद विशेष को निरूपण कर रहे हैं। षड्भि ही वेणुवादनम निरूपितम, मने स्वरूप लीला व्यावृत्त्यर्थम। वेणु को वादन मतलब भाई स्वरूप को निरूपण नहीं है, वेणु वादन को निरूपण है। ये आयो कि स्वरूप लीला को व्यावर्तन करने के लिए, भाई स्वरूप लीला को वर्णन नहीं है, वेणु वादन को वर्णन आ रहे हो है। ये आ रही है ना समझ में? आज एकदम सब एक मौन स्वर से सुन रहे हैं, क्या बात, बढ़िया। क्षणवताम इत्यत्र, अब देखो ये Tippani आ रही है, द्वाभ्याम भक्ते है प्रतिष्ठा, पेज नंबर 278। द्वाभ्याम भक्ते है प्रतिष्ठा जो बताई, हाँ बोल भाई,
जो जो यहाँ एक तो चतुर्भिः पीठिका आयो है,
हाँ,
तो चतुर्भिः पीठिका में तीन अर्थ कैसे ले रहे हो समझ नहीं आ रहे थे।
रस, र, रस की बात आई, वेणुपूरण की बात आई।
चत- नहीं, तो चतुर्भिः का अर्थ क्या भयो यहाँ पे?
चार श्लोकंसु।
अच्छा, चार श्लोक। ओ, और यहाँ पीठिका,
हाँ, चार श्लोकंसु तीन पदार्थ को निरूपण आयो।
हाँ वैसे ओके। और यहाँ पीठिका को अर्थ क्या लेना?
मुझको मालूम हती तो वीठी का वो पूछे कोई है। मैं समझो
मैं वेट कर रहा था कि आप Lekh भी ले लो वाके बाद, पर अभी आप Tippani पे पहुँच गए, मैंने कि नहीं अभी ये पूछना पड़ेगा।
पूछे तो ही बोलूँगा, आप सोच के रखे हो तो मैंने तो पीठिका का अर्थ ये है कि आंखों वेणुगीत में ये काम पीठिका को, ये काम पीठिका को है। मतलब ये जैसे अपन पीठिका को आधार लेवे के नहीं, अपन कभी भी बैठे तो अपने अन- पीछे जो पीठिका होवे, चाहे तकिया होवे के चाहे दीवाल होवे के चाहे सिंहासन को अ, पीठिका होवे, गादी की पीठिका होवे, मतलब वाकई आधार पे बैठा जाए है। तो आखे वेणुगीत में इन तीन चीजन को आधार बताया है। मैंने स्वच्छंद वृंदावन विहार, संयोग रस और विप्रयोग रस, और जो है ये वेणु पूरण। या लिए आपको पीठिका महाप्रभु जी कह रहे हैं कि घुमा फिरा के इन तीन पदार्थन को प्रतिपादन पूरे वेणु गीत में है। चाहे वो संयोग रस, कभी संयोग रस या विप्रयोग रस ले लो, चाहे वेणु को पूरण ले लो, चाहे स्वच्छंद वृंदावन विहार ले लो, या ले या को पीठिका के।
तो जैसे ही हमें अपने जैसे वे अ, दो रस की बात बताई वो पाँच और छह में, अ, नहीं पाँच और छह में ही है, तो सात और आठ में, सॉरी अभी छह तो हो गए, सात सात और आठ में।
सात और आठ में।
तो सात और आठ में बताई है, तो ये ऐसे कहना चाह रहे हैं कि ये एक ओवरव्यू सात और आठ में बताई और जो कंटिन्यूअस तेरह श्लोक में आएगो एग्जाम्पल के तया पीठिका को एग्जाम्पल लेना हो तो,
हम्म।
या मतलब जैसे आपने अध्याय समझायो एकदम सिंपल लैंग्वेज में, जैसे अध्याय आपने बोले कि भाई ये जो यहाँ अध्याय को अर्थ है कि हमें स्त्रियन की विशेष आसक्ति है, तो वो जो स्त्रियन की विशेष आसक्ति है तुमने पूरे अध्याय में लिए, फिर वहां में भले प्रभु प्रवेश कर रहे हैं या गोप बालकन के साथ प्रवेश कर रहे हैं, और मेन प्रतिपादित विषय जो है वो ये है कि या, यहाँ पे स्त्रियन की आसक्ति को निरूपण है विशेषतया।
हम्म।
तो वैसे ही यहाँ लेनो कि ये वेणुगीत को पूर्ण अर्थ या सब में घटानो, दोनों में से एक आएगा ना, या तो ओवरव्यू में देखना है या तो हर एक, जैसे आपने मधुराष्टकम में छह वो लियो थो, छह धर्म लिए थे, वैसे आपको हर एक श्लोक में घटानो या फिर आपको ओवरव्यू बर्ड्स आई व्यू देखनो पीठिका को अर्थ समझ वो
हाँ हाँ, वो पूरा बर्ड्स व्यू देखना,
बर्ड्स व्यू देखनो ना। ओ
कारण कि देखना कि ये जो अ, ये जो वेणु पूरण आ रहा है वो छह श्लोकन सो आ रहे है।
हाँ हाँ, अभी आपने समझा, राइट।
वेणु पूरण छह श्लोक सो आ रहे हो, और के बाद स्वच्छ पाद गमन जो है वो देख द्वाभ्याम भक्ति है प्रतिष्ठा सो आ रहे हो।
ग्यारह से बराबर बराबर बराबर।
तो ये पीठिका ही भाई ना। तो या को ओवरऑल व्यू महाप्रभु जी या को पीठिका कह रहे हैं।
हाँ ओ ओके, तब मैं नहीं घटाना है इंशाल्लाह।
ये महाप्रभु नहीं नहीं, ऐसे ओवरऑल घटाना है। ये महाप्रभु जी को याद प्रकार का व्यू है। आया ना समझ में?
बराबर। और ये एक पूछना तो स्वरूप लीला व्यावृत अर्थ, ये आपने पहले जब भी वेणु की बात की थी ना, तभी आपने स्वरूप लीला और वेणु पूजन ये तीन पार्ट्स लिए थे स्टार्टिंग में, वो या को कंटिन्यूएशन है दीदी, ऐसे समझ लो।
कंटिन्यूएशन ही है ना।
हाँ ना, क्योंकि वहां पे आपने विस्तार में लियो तो कि क्या क्रिया है, क्या वेणु है, क्या स्वरूप है, और वाकु बरहा पीठम में कैसे घटानो वो आपने समझाया तो, तो मुझको ध्यान तो है। तो वो ही है ना, या कोई यहाँ समझा रहे थे।
हम्म, हाँ वही है। तो तने को कोई प्रश्न तो शायद तने ने हाथ खींच लियो होगा।
हाँ जी जी मैं वो उमंग ने जो प्रश्न किया ना चतुर चतुर्भी क्यों ले रहे, तो मेरे को ये ऐसे समझ में आया कि दो रस है और फिर मतलब रस को एक नहीं गिनना है, रस को दो गिनना है, जो धर्म सहित रस है और केवल विप्रयोग रस है।
बराबर है, बिल्कुल।
वो जैसे फिर वो खुलासा हो गया, इसके लिए हाथ वापस नीचे कर लिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, ओके।
<laughs>
और कोई प्रश्न है?
जी जी धन्यवाद जी जी मतलब ये जो पीठिका को कोई वही बात में मैं समझ रहा था, तो जी जी आपको बैकग्राउंड भी बोल सके कि पूरा वेणुगीत को जो बैकग्राउंड है वही आपने समझाया ना कि पूरा बैकग्राउंड जो है वाको वेणुगीत करवे को या पर्पस जो है वो ये सब है, और उसको इंस्ट्रूमेंटल भी ले सके, इंस्ट्रूमेंट भी ले सके कि साधन के तैयार प्रभु ने ये कियो तब जाके वेणुगीत को पूरा कंप्लीट हो, मतलब साधन और बैकग्राउंड ले सके ना, जी, वही मेरे को थोड़ा थोड़ा लग रहा होता तो वही खुलासा कर
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, बैकग्राउंड ही लेना चाहिए मेरे को, बैकग्राउंड ही लेना चाहिए आधार सो पीठी का मतलब बैकग्राउंड ही होगा।
बैकग्राउंड ही ना जी, हाँ बस वही मेरे को थोड़ा खुलासा।
हाँ ओके। तो द्वाभ्याम भक्ति है प्रतिष्ठा, ये जो महाप्रभु जी को, महाप्रभु जी की कारिका है, वहां में देखो वहां Tippani जी आ रही है, वह पोर्शन पे गोसाई जी ने Tippani जी लिखी है। तो अक्षणवताम इत्यत्र गोसाई जी आज्ञा कर रहे हैं कि अक्षणवताम ये जो श्लोक है यामे प्रकरणार्थ विभागे द्वाभ्याम भक्ति है, वह प्रकरणार्थ के प्रकरण को जो अर्थ कियो। अब देख गोसाई जी आपको प्रकरणार्थ कह रहे हैं, ये पूरा जो वेणुगीत को जो प्रकरण है महाप्रभु जी को पीठिका कह रहे हैं और गोसाई जी को प्रकरणार्थ कह रहे हैं। वेणुगीत को जो प्रकरण में वह को प्रकरणार्थ को जो विभाग कियो, कौन सा विभाग कियो? रस, वेणुपूरण और स्वच्छंद पाद गमन, ये तीन विभाग किए ना। तो वहां में जो स्वच्छंद पाद विहार जो प्रभु ने कियो है, वहां में जो दसवों दो श्लोक हैं, कौन सो वहां में आयो पूर्णा पुलिंद और, और हंतायाम अद्रि, ये द्वाभ्याम भक्ति है प्रतिष्ठा वालों। या में आप ये श्लोक देखोगे तुम लोग, तो देखो पहले ये श्लोक देखोगे ना तो या को आप तुमको Tippani जी समझ में आएगी। आपके पास भागवत जी है तो भागवत जी निकालो और या को श्लोक देख लो। दशम स्कंध इक्कीसवां अध्याय सत्रहवां और अठारहवां श्लोक। सत्रहवां श्लोक कौन सो है कि अरे भटू, हम तो वृंदावन की इन भीलनियन को ही धन्य और कृतकृत्य माने हैं। क्यों? अरे याली है कि इनके हृदय में बड़ो प्रेम है, और जब ये हमारे प्यारे कृष्ण प्यारे को देखे हैं तब इनके हृदय में भी उनसे मिलवे की तीव्र आकांक्षा जाग जाए है और इनके हृदय में भी प्रेम की व्याधि लग जाए है। वह समय ये क्या उपाय करे हैं ये भी सुन लो। ये क्या करे हैं कि अपनो जो प्रियतम है, प्रियतम की जो प्रेयसी गोपियां हैं, मतलब कौन की बात कर रही हैं? पुलिंदी जी की बात कर रही हैं। हाँ, और ये क्या करें पुलिंदी जी यहाँ कि अपने वक्षस्थल पे जो केसर लगावे हैं, वो केसर जो है वो श्याम सुंदर के चरणन में लगी भाई केसर है ये। और वाकु ये वृंदावन, मैंने जब ठाकुर जी वृंदावन के घास पात पे चले हैं, तुम देखो स्वच्छंद पाद गमन आ रहे हो, कंपेयर करो स्वच्छंद पाद गमन, हाँ तो उनमें भी लग जाए है। और ये सौभाग्यवती जो भीलनियां हैं उन तिनको तिनकान पे सु छुड़ा के अपने स्तनन पे और अपने मुख पे याको मल्लियो करें।
आया? और अठारहवें श्लोक में भी देखो स्वच्छंद पाद गमन आ रहे हो है, कैसे कह रहे हैं कि अरे गोपियों ये गिरिराज गोवर्धन अद्रि हंत, ये बड़ा आश्चर्य की बात है, हंतायाम अद्रि अबला हरिदास वर्यो। तो यूं कह रही है कि गिरिराज गोवर्धन तो भगवान के भक्तन में बहुत ही श्रेष्ठ है, धन्य या के भाग्य। देखो नहीं होगा तुम कि हमारे प्राण वल्लभ श्री कृष्ण और नयनाभिराम बलराम के चरण कमल के स्पर्श को प्राप्त करके ये कितनों आनंदित रहे हैं। या के भाग्य की कौन सराहना करेगो। ये तो ग्वाल बाल और गौवन को बड़ो ही सत्कार करे है और स्नान पान के लिए झरनन को जल दे है, गौवन के लिए हरी हरी घास प्रस्तुत करे है, विश्राम करवे के लिए कंदराएं दे है और खाने के लिए कंदमूल फल दे है। वास्तव में ये धन्य है। अब ये देखो दो श्लोक सु द्वाभ्याम भक्ते प्रतिष्ठा चरणारविंद के महात्म्य को प्रतिपादन हो रहा है। अब यहाँ में गुसाई जी आ क्या कर रहे हैं कि लोके लोक में हीनानामपि चरणारविंद संबंधी कुमकुम संबंध मात्रेण लक्ष्मी समान सौभाग्य भाग्यवत्तम चरण महात्म्यमेव। देखो स्पष्ट पंक्ति, जरा भी कठिन नहीं पंक्ति, कितनी सरल पंक्ति लिखी गुसाई जी ने कि लोक में जो हीन हुए हैं उन लोगों को भी चरणारविंद संबंधी जो कुमकुम हुए हैं वह कुमकुम के संबंध मात्र सु लक्ष्मी के समान जो है वो भाग्य प्राप्त हुए हैं। ये चरण को महात्म्य है। कितनी बड़ी बात है, ख्याल में आया ना, ये कितनी बड़ी बात है। तो स्पर्श मात्रेण खाली वाको जो कुमकुम है ठाकुर जी को प्रसादी चरणारविंद को जो कुमकुम है वो प्रसादी कुमकुम के स्पर्श मात्र स्पर्श मात्र सु प्रकृष्ट मोद जनकत्वंच, बहुत ही प्रकृष्ट, बहुत ज्यादा ये आनंद को प्रदान करे है। जा बखत वाकु मल्लियो करे है ना, देखो एक बात समझो कि अपने प्रियतम की कोई भी वस्तु यदि अपने पास रहे है ना तो वासु आनंद प्रकट हो गए। और वहां में ठाकुर जी को, ठाकुर जी संबंधी कुमकुम वाको तो क्या कहना है ना। तो चरणश्च भक्ति मार्ग रूप इति, चरण जो है वो भक्ति मार्ग रूप है इति या कारणसु, ये देखो हेतुवाचक इति आ रहे हो हमें कि या कारणसु तद्धर्म प्रकटनम, वाक्य धर्म को प्रकट कियो। काय के तद्धर्म मतलब चरणारविंद के धर्म को प्रकट करो। और क्यों? कह रहे हैं भक्ति स्थापन रूपम इत्यर्थ, वो भक्ति स्थापन रूप है। एवं तत्तात्पर्य अनुक्तौ अन्यथा बाधकमाहु। अब देखो वाको तात्पर्य नहीं कह करके बाधक कह दियो महाप्रभु जी ने। क्या बाधक कहो? कि द्वाभ्याम भक्ते है प्रतिष्ठा च अन्यथा वर्णने दोषस्यात्। यदि या को अन्यथा वर्णन करते, अन्यथा वर्णन करते मतलब चरण महात्म्य को वर्णन यहाँ नहीं करते तो दोष हो जातो। अब क्या दोष हो जातो भाई? या सो क्या दोष हो जातो? तो कह रहे हैं कि प्रकारांतरेण तत्तात्पर्य उक्तो इत्यर्थ। प्रकारांतर तो तात्पर्य कह रहे हैं। वो क्या प्रकारांतर तो तात्पर्य कह रहे हैं कि पुरुषोत्तमस्य, जो भगवान पुरुषोत्तम हैं, लोके भी, लोक में भी हीनायाः स्त्रियाः, जो हीन स्त्रियां हैं, माने पुलिंदी जो है भील जाति की स्त्रियां हैं ना, तो हीनाया स्त्रियाः संबंध उक्त्या, उनके साथ ठाकुर जी को संबंध है, तो उनके साथ ठाकुर जी को संबंध होने से हीन नायकत्वम आपद्येत, ठाकुर जी हीन नायक बन जाएंगे कि भाई तो ये तो हीन के नायक हैं। और श्रीपति है, श्री मतलब जो लक्ष्मीपति है, वो कंद आदि उपयोगश्च तथा उनने आरोग्य क्या, भाई श्रीपति है वो, लेकिन आरोग्य क्या कि कंद मूल वगैरह आरोग्य है। कारण कि पुलिंदी ने क्या रहा अपन उत्थापन में ठाकुर जी को पुलिंदी जी के भाव से ही धरे हैं मेवा, कंद मूल ही तो धरे हैं अपन ठाकुर जी को। तो कंदादि उपयोगश्च तथा, तो कंदादि को उपयोग किया है ठाकुर जी ने वहां, अतः तत्रैव तात्पर्यम इति भाव। ये लोग समझ जाते हैं कि ठाकुर जी ने श्रीपति होकर के कंदमूल खायो और हीन नायक है ठाकुर जी, जो महानायक है वो हीन नायक कैसे हो सके, या तो महानायक हो सके या हीन नायक हो सके। यूं एक दूषण आ जातो।
तथापि लोकरीत्या दूषणत्वं तस्य भवत भवति एव। भाई कुछ भी को लोक रीति से तो वहां दूषण आ ही रहे हो कि ठाकुर जी श्रीपति नहीं है, ठाकुर जी हीनपति हैं, श्रीपति नहीं है। ये एक दूषण लोक रीति से तो आ ही रहा है। तो यदि लोक रीति से दूषण आ रहे है तो वैपरीत्यात् समाधानम, वह को विपरीतता से समाधान दे रहे हैं। महाप्रभु जी कह रहे हैं कि वैपरीत्यात् समाधानम अन्यथा सात तो दूषणम, नहीं तो दूषण तो है, ये बात हम कबूल कर रहे हैं, दूषण है, लेकिन हम विपरीतता से यहाँ समाधान करना चाह रहे हैं। और वो विपरीतता क्या है, तो कह रहे हैं कि प्रमेय मार्ग प्रमाण मार्गाद विपरीतो। ये विपरीतता है कि भाई जो प्रमेय को जो मार्ग है वो प्रमाण सु विपरीत है, और बलिष्ठश्च, बलिष्ठ भी है। यहाँ ये लिए अपन बहुत कहे ना कि प्रमेय मार्ग है, प्रमेय मार्ग है, देखो यहाँ से आयो है वो सारो गुसाई जी के यहाँ वचन से आयो है, प्रमेय मार्ग, प्रमेय मार्ग जो करते रहे ना सब लोग यहाँ पे अपने यहाँ, वो यहाँ पे मूल का वचन ये है कि बलिष्ठ भी है, प्रमेय मार्ग बलिष्ठ है। भाई सच्ची बात है, बलिष्ठ तो होएगा ही ना। और एक बड़ा फनी इंसिडेंट है कि क्यों प्रमेय मार्ग सु प्रमेय मार्ग बलिष्ठ है कि कोई कोई एक इंसिडेंट ऐसो याद नहीं आ रहा मुझको बराबर को वो इंसिडेंट वहां में कोई एक पिक्चर में देखी थी, प्रमेय मार्ग सु प्रमाण सु प्रमा प्रमेय विपरीत है, बलिष्ठ है। वहां में वो क्या हुआ है कि वो विलन ऑर्डर दे के जावे कि भाई कोई भी हो तुमको छुड़ाना नहीं है यहाँ, ऐसी कोई पिक्चर रहती है वहां में, लेकिन खुद खुद भी फंस जाए वहां में तब भी वो कुछ छुड़ानो नहीं मिला है, वो कुछ जाको ऑर्डर को पालन ऐसे करें कि वह को छोड़ो नहीं जाए। पता नहीं वो कौन सी पिक्चर थी, वो याद नहीं आ रही है, लेकिन बहुत बहुत ही मतलब हास्य कॉमेडी थी वो कि भाई वो ऑर्डर देते रहे वो माने नहीं। लेकिन सच्ची बात है प्रमेय मार्ग बलिष्ठ है, प्रमाण जो भी हो जब प्रमेय सामने से आज्ञा कर रहे हो है तो तो सब कुछ न्योछावर हो सके वाक्य पर। हाँ बोल, क्या कह रहे हो तो उमंग?
नहीं, बस यही जे कि फाइनली ये वचन तो आ ही गयो, कहाँ से ये स- बोले बोले अपन को बस।
हाँ हाँ, तो अधुना च स एव प्रकटीकृतः। अधुना मतलब अभी, तो स, स एव, स एव मतलब स सो क्या लेना बताओ, हमेशा मैं बता दूं और आज बताओ, स सो क्या लेना, स एव प्रकटीकृतः, वो ही प्रकट कियो है, वाको ही प्रकट कियो है, क्या कियो है? हाँ, प्रमेय मार्ग, प्रमेय मार्ग, स एव प्रकटीकृतः, प्रमेय मार्ग ही प्रकट कियो है। इति वस्तु स्वभाव्यादेव तथात्वम, वस्तु स्वभाव ही आपके लिए ऐसा है। इति न दूषणम, कहें कि भाई प्रमेय मार्ग जब है, जब ठाकुर जी ने अपने चरणारविंद को महात्म्य जब प्रकट कियो है या श्लोक में, तो भाई ये बलिष्ठता तो आएगी ना। जो ठाकुर जी स्वयं अपना उद्धार अपने प्रमेय बल से जब ठाकुर जी उद्धार करेंगे कोई को, और कोई एक व्यक्ति शास्त्र को आश्रय लेके स्वोद्धार कर रहे हो है, तो हमें बलिष्ठता कौन की मानी जाएगी? प्रमेय की मानी जाएगी ना। या के लिए जो है यहाँ पे ये बात समझनी चाहिए कि वस्तु स्वभाव्यादेव तथात्वम, या लिए वैसो है, वैसो है मतलब विपरीतता है और बलिष्ठता है, तथात्वम, ये तथात्वम वहां घटाना, तो इति न दूषणम, या लिए दूषण नहीं है, इति भावः, ये भाव है। अत्र मर्यादा वैपरीत्यम, यहाँ जो मर्यादा वैपरीत्य है, भूषणम इति सारम, यहाँ जो मर्यादा की विपरीतता है वो दूषण नहीं है, वो भूषण है। ये सार है। गुसाई महाप्रभु जी ये कहना चाह रहे हैं। मर्यादा, कितनी बढ़िया बात देखो Tippani जी में गुसाई जी ने अपने को ध्यान दिलाया है कि मर्यादा मार्गीय परमोत्कर्ष वदभ्यो अपि उत्कर्ष सिद्धे सर्वम अवदातम। मतलब ये जो मर्यादा मार्गीय को परम उत्कर्ष जो है, कैसो उत्कर्ष के लक्ष्मी समान सौभाग्यवत्वम, ठाकुर जी श्रीपति हैं। जैसे मर्यादा मार्गी में जो जाको परम उत्कर्ष है, वाको हमारे यहाँ भक्ति मार्ग में जो हीन है वाको भी वैसो ही उत्कर्ष है।
या लिए उत्कर्ष सिद्धे है। वहां पे जो टॉप क्लास को परम परम भक्त है वहां को जो उत्कर्ष है वो तो हमारे यहाँ हीन वाले जो अधिकारी हैं वहां को उत्कर्ष है। तो ये प्रमाण मार्ग सु प्रमेय मार्ग की विपरीतता है और बलिष्ठता है। चांडाली चेद राजपत्नी जाता राज्ञा च मानिता कदाचिद अपमाने भी मूलतः का क्षति भवे। तो ये बात अपने को यहाँ समझनी चाहिए। तो इति सर्वम अवदातम, यानी तुमको सब बात समझ में आ जाएगी। अन्यथा अन्यथा वैपरीत्य मात्रेण, खाली विपरीतता मात्र कह देने सु मार्ग उत्कर्षो न सिद्ध्येत, मार्ग को उत्कर्ष सिद्ध नहीं हुआ है। तुमने खाली विपरीतता बता दी और मार्ग को उत्कर्ष तो तुम बता ही नहीं पाए। मार्ग को उत्कर्ष भी तो बताओ कि यहाँ जो है हीना हीन अधिकारी जो है वाको उत्कर्ष को लेवल जो है वो मर्यादा क्लास, मर्यादा मार्ग को जो टॉप क्लास भगवती है वाको जो परम उत्कर्ष है वाके समान यहाँ हीन मार्गी को उत्कर्ष है। तो ये बहुत बड़ी बात यहाँ पे बताई है। तू शब्द है, अब देखो Lekh का जो है एक बात कह रहे हैं, Lekh का यूं कह रहे हैं कि तू शब्द है स्यात्तु दूषणम, मिले आपको स्यात्तु दूषणम। अब देखो तू को अर्थ कर रहे हैं कि ततो द्वाभ्याम भक्ति प्रतिष्ठा रूप पादगमनम निरूप, निरूपणम, ये तो समझ में आया। तत एकेन तत्र प्राप्त दोष समाधानम, एकेन तत्र प्राप्त दोष समाधानम, वहां एक श्लोक सु जो दोष प्राप्त हो रहा है वहां को समाधान बता रहे हैं। वहां में क्या कह रहे हैं, तू सु क्यों बताना चाह रहे हैं कि लीलायाम प्रतिबंध अभावे भाई जब ठाकुर जी लीला कर रहे हैं ना वहां में तो कोई प्रकार को प्रतिबंध आवे ही नहीं है। लीलायाम प्रतिबंध अभावे भी दूषणम तो स्यात्, तो वहां पे दूषण दूषण तो आवे है, लेकिन जब ठाकुर जी की लीला चले है तो वहां प्रतिबंध को अभाव है, अन्यथा तो दूषण है। आया समझ में? स्वरूपस्य तो स्पष्टम अननुभवस्य सूचितत्वात् न विशेषतो निरूपणम। भाई स्वरूप को अनुभव थोड़ी हो रहे हो उनको, वेणुनाद को अनुभव हो रहे है, स्वरूप को अनुभव नहीं है वहां। आप श्लोक ध्यान से पढ़ो, यूं कह रहे हैं।
ठाकुर जी वो ठाकुर जी को वर्णन कर रही है कि वेणुनाद को वर्णन कर रही है सत्रहवें और अठारहवें में? यही लिए मैंने श्लोक दोनों पढ़े आपको सामने। एक में पुलिंदी जी को वर्णन आयो और एक में गिरिराज जी को वर्णन आयो, और दोनों ने ठाकुर जी के चरणारविंद के महात्म्य को वर्णन प्रतिपादित किया है। यानी स्वरूप को अनुभव वहां पे प्रकट नहीं भयो है, वेणुनाद को अनुभव वहां प्रकट भयो है। या लिए सब बात बराबर है, यानी न विशेषता निरूपण इति भावः, ये लेखकार कह रहे हैं। तो बाकी नीचे जो कारिकार्थ है वो तो खैर वही बात कह रहे हैं जो माने गोसाई जी कह रहे हैं, वही को और सरलता से कह रहे हैं, बाकी और कोई नवीन नहीं है। हाँ बोल उमंग।
ये लास्ट जो जैसे आपने समझाया होता वो थोड़ा नहीं समझ आए हो कि ये जो वेणु वेणुनाद को वर्णन कर रही है, स्वरूप को अनुभव नहीं।
हम्म, कौन सो?
जैसे आपने जो श्लोक समझाया प- पढ़ाए हो वहाँ में समझ आ रहा है कि वो एक दूसरे से, वो तो पहले ही खबर है कि यही वेणुगीत को पूरो अ, तो प्रसंग है वो ऐसे ही है, वेणुनाद को वर्णन है, वेणुरव को वर्णन है।
हम्म हम्म
पर यहाँ पे यासु क्या सिद्ध करना चाह रहे कि स्वरूप को अनुभव नहीं है, ऐसे ये, ये थोड़ा समझना तो कि वो मतलब स्वरूप का अनुभव नहीं है, मतलब वो वहां प्रेजेंट नहीं है वैसे कह रहे हैं।
पसंद स्वरूप थोड़ी प्रेजेंट है वहां, स्वरूप को अनुभव थोड़ी हो रहा है, वेणुनाद को अनुभव प्रकट हो रहा है, यूं कहना चाह रहे हैं।
हम्म। तो, तो पर यासु कहना क्या चाह रहे हैं वो, मतलब एक ये जो आप मतलब थोड़ा ना शायद मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि यासु सिद्ध क्या करना चाह रहे हैं, स्वरूप नहीं है तो क्या करें ऐसे।
कौन को आया हो समझ में ये बताओ।
हाँ ये थोड़ा समझ नहीं आ।
बहुत बढ़िया। कौन बताएगा? हाँ बोलो मीना बेन बोलो।
जय जय इसमें वो लोग शब्दात्मक स्वरूप का वर्णन करती है। जो नाद के स-, वो नाद जो उस-, उन्होंने सुना उसमें उसका जो स्वरूप है वो ही वो, अ, गीत के माध्यम से वो, अ, स्वरूप का वर्णन कर रही है। जैसे हम लोग कुछ पढ़ते हैं तो जो स्वरूप आता है कि ये मोर मुकुट धारण किया है, पीताम्बर धारण किया है, ऐसे उन्होंने जो श्रवण किया, नाद का जो श्रवण किया वो ही वो न, गीत के रूप में, अ, वर्णन, वेणु गीत के रूप में वर्णन करती है। वो स्वरूप शब्दात्मक है, अ, प्रत्यक्ष स्वरूप नहीं है।
ना ना मीना बेन एक बात कहूँ, ઉમંગનો આ પ્રશ્ન નથી, વેણુનો ઉમંગનો પ્રશ્ન છે કે સત્તરમાં સત્તરમાં અને અઢારમા શ્લોકમાં જે સ્વરૂપસ્ય તુ સ્પષ્ટમ અનનુભવસ્ય આ જે વચન લેખકારના આવી રહ્યા છે એનો આશય શું છે એ પ્રશ્ન છે ઉમંગનો.
हम्म।
વેણુનાદના વર્ણનનો આ પ્રશ્ન નથી. એમાં સ્વરૂપનો અનુભવ નથી થઈ રહ્યો એનાથી શું કહેવા માંગી રહ્યા છે લેખકાર એ ઉમંગનો પ્રશ્ન છે.
એટલે એ आप ऐसे पूछना चाहते हो कि वहां लेखकार ने स्वरूप का अनुभव नहीं किया है ये, और मीन्स के वो स्वरूप का अनुभव नहीं है और वेणुगीत का अनुभव है, ऐसा आपने बोला ना?
ના, મારો પ્રશ્ન ખાલી ઈ જ છે કે મારો પ્રશ્ન ખાલી ઈ જ છે, અહીંયા આખા તું શબ્દનો આખો અભિપ્રાય સમજાવવામાં આવે છે અને તું શબ્દમાં એ રીતે કીધું કે સ્વરૂપનો અનુભવ નથી.
ऐसा बोला ना?
મારો કહેવાનો અર્થ છે તો શું થયું, તો એનાથી શું કહેવા માંગો છો? સ્વરૂપનો અનુભવ નથી એ તો ખબર છે, એ તો સ્ટાર્ટિંગથી જ ખબર છે ને કે જયારે આખા આખું વેણુ નાદનો જ આખે આખો અ ઓલું છે વર્ણન છે અને પ્રભુની લીલાઓનું ગાન કરી રહ્યા છે, પ્રભુ પ્રત્યક્ષ નથી તો બધાને ખબર પડી ગઈ. પણ તો અહીંયાથી શું સમજાવવા માંગે છે એનાથી જે દોષ મહાપ્રભુજી કહી રહ્યા છે કે તમે અ આજે હમણાં એક્સપ્લેન કર્યું ને જે જે કે તમે હીનોના નાથ થઈ જતો, તો એનાથી સ્વરૂપ ન હોવાથી ઈ શું ઈ કેન્સલ આઉટ કેવી રીતે થાય છે ઈ મારે સમજવું, જે દોષ છે એ કેન્સલ આઉટ કેવી રીતે થાય છે એમ.
ઉન્નીસમો ઉન્નીસમો શ્લોક
ચરણારવિંદ મહાત્મ્ય છે, ચરણારવિંદના મહાત્મ્ય તો સમજાવે છે.
એક મિનિટ, એક મિનિટ મીનાબેન, જે જે કઈ કહી રહ્યા હતા, જે જે આપ
જુઓ, ઓગણીસમાં વિપરીતતાથી પ્રતિપાદન છે. દ્વાભ્યામ ભક્તે પ્રતિષ્ઠા એટલે સત્તરમું અને અઢારમું શ્લોક એનો છે. દ્વાભ્યામ એ બે શ્લોકથી ભક્તિની પ્રતિષ્ઠા બતાવવામાં આવી છે અને ઓગણીસમા શ્લોકમાં વિપરીતતાથી સમાધાન છે, એ એનો આન્સર છે. હા, હવે તમે કહો. મેં ક્લુ આપી એટલા માટે, મેં તમને સમજવા માટે ક્લુ આપી એટલે આ બોલ્યો. હવે કંઈક સમજાય છે?
એટલે ભગવત મહાત્મ્યનું હું ચરણારવિંદ સ્વરૂપને બદલે સાથે ચરણારવિંદથી વર્ણન છે, ભક્તિનું વર્ણન છે એટલે વિપરીતતાથી વર્ણન કર્યું, સ્વરૂપને બદલે અહીંયા ન ભક્તિનું વર્ણન કર્યું, એ અર્થમાં વિપરીતતા એ મને ના સમજાયું.
हम्म। देखो पहले अपन उन्नीसवें श्लोक बांच लें, फिर तुमको ये बात समझ में आ जाएगी। चरण महात्म्य तो आयो समझ में, सत्तरवां और अठारहवां श्लोक, ठीक। अब देखो उन्नीसवें श्लोक में क्या कह रही हैं गोपीजन कि अरे सखी, इन सांवरे गोरे किशोरों की तो गति ही निराली है। क्यों कि जब वे सिर पे नोवना मतलब दूहते समय गायन के पैर को बांधने की जो रस्सी होवे है, वाकू लपेट के और कंधान पे फंदा रख के गायन को एक वन से दूसरे वन में हाँक के ले जावे हैं, और साथ में ग्वाल वाल भी हुए हैं, तो मधुर मधुर संगीत गाते हुए बांसुरी की तान छेड़े हैं। देखो वेणु पूरण अभी तक कंटिन्यूएशन में है। वह समय मनुष्यन की बात तो क्या, अन्य शरीर धारियन में चलने वाले चेतन पशु पक्षी और जड़ नदी तो स्थिर हो जावे, विपरीतता। अचल वृक्षन को भी रोमांच हो जावे, ये विपरीतता। जादू भरी वंशी को और क्या चमत्कार सुनाऊं। तो ये बात समझो, ये, ये अनुभव गोपी जनन को काय को प्रकट हो रहा है, स्वरूप को नहीं, जादू भरी बंसी को अनुभव प्रकट हो रहा है, स्वरूप को अनुभव की बात नहीं हो रही है यहाँ पे। आया समझ में? वेणु के अनुभव की बात हो रही है। ये वाको समाधान है। और तू जो पूछ रहे हो तो कि स्वरूपस्य तो स्पष्टम अननुभवस्य, ये स्पष्ट अनु अननुभव हो ही रहा है यहाँ पे। देख उन्नीसवें श्लोक में कह रहे हैं ये विपरीतता तो समाधान या के लिए हमें बताया हो कि देखो दूषण तो हंड्रेड परसेंट हो तो दूषण तो हंड्रेड परसेंट हो तो ठाकुर जी हीन नायक भी बन ही जाते, जो गुसाई जी ने खुलासा कियो। लेकिन वहां पे विपरीतता से समाधान ये है कि ठाकुर जी अपनी वेणुनाद को या तरह सु ठाकुर जी अपने वेणुनाद वादन कियो है कि वासु सबके ऊपर ये असर आई है। बाकी यूं कोई विशेष प्रकार से निरूपण नहीं है, स्वरूप को अनुभव नहीं है यहाँ में। यूं आप बैठो के नहीं कि अभी भी अस्पष्टता है थोड़ी?
थोड़ो विचार करना पड़ेगा, पर बेसिक बैठ गयो। बेसिक आपने जो समझाया ना कि यहाँ पे मतलब श्लोक ही गलत देख रहे हो, तो मैं अभी आपने उन्नीस दिखाया तो भी समझ में आ गया कि ये उन्नीस की बात है, तो फिर विपरीतता वहां पे दिखाई तो वो समझ आ गया कि वो स्वभाव से विपरीत है, वो वो आ गयो।
हाँ,
या लिए वो स्यातु दूषणम में तू शब्द को अर्थ वहां पे आ अब बैठ रहे थे तू शब्द सु।
अब आप देखो, अब वहां पे दूषण की बात कब आती? स्वरूप को अनुभव हो तो तो यहाँ तो भाई भक्ति के स्थापन की बात चल रही है, द्वाभ्याम भक्ति है प्रतिष्ठा, तो ठाकुर जी के चरणारविंद के महात्म्य की बात चल रही है, तो स्वरूप के अनुभव की बात ही नहीं है, ठाकुर जी की भक्ति की बात चल रही है और वेणुनाद की बात चल रही है कि ठाकुर जी के चरणारविंद कैसे भक्ति रूप हैं और ठाकुर जी को वेणुवादन कैसे जो है सबको मोहित करे है, वाको वर्णन चल रहा है। न तो स्पष्टम स्वरूपस्य तु स्पष्टम अननुभवस्य, ये बात लेखकार ने अपने को बताई। और ऊपर भी महाप्रभु जी कह रहे हैं, ये गुसाई गुसाई जी ने आज्ञा करी है, है ना? तो हाँ बोलो निशा बहन।
या जय जय श्री दंडवत प्रणाम। मेरा क्वेश्चन ये है कि यहाँ विरुद्ध धर्माश्रयत्व बताया तो फिर ऐसा भी वो जड़ चेतन का आपने वो उन्नीसवें श्लोक में समझाया, वो समझ में आ गया, लेकिन यहाँ अठारहवां और सत्रह श्लोक में स्वरूप तो प्रत्यक्ष नहीं है, लेकिन वेणुवादन से भी जो उसको हुआ तो स्वरूप के अलावा भी हो सकता है, ऐसे प्रभु का सामर्थ्य है, ऐसे भी विरुद्ध धर्माश्रय समझ सकता है कि नहीं समझ सकते कि स्वरूप के अलावा भी प्रभु कर सकते हैं ऐसा?
हम्म। तुम हाँ क्यों नहीं कर सके, यही तो विपरीतता है ना प्रमेय मार्ग की। ठाकुर जी अपने प्रमेय बल से कुछ भी कर सके ना ठाकुर जी।
अच्छा,
यहाँ प्रमाण बल कौन सो काम कर रहे हो आप बताओ, कौन सा प्रमाण बल कर रहे हो, शास्त्र को कौन सो काम यहाँ पे हो रहे है? ये जो वेणुनादन के द्वारा जो मोहितता ठाकुर जी प्रकट कर रहे हैं, वो मोहितता शास्त्र कार्य है कि प्रमेय बल को कार्य है?
प्रमेय बल को शास्त्र में तो ऐसे नहीं।
कहाँ है सो?
तो ये प्रमाण बल सु प्रमेय बल विपरीत है और बलिष्ठ भी है।
हाँ।
वासु जितनी जल्दी मोहित हो रहे हैं और ठाकुर जी में आसक्ति हो रही है, वासु थाउजेंड टाइम बेटर, माने शास्त्र सु जैसी उद्धार हो है, वासु थाउजेंड गुना ज्यादा प्रमेय बल से उद्धार हो रहे हो। तो ये की बलिष्ठता भी है और विपरीतता भी है।
अच्छा,
यूं।
धन्यवाद प्रणाम जी। समझने के लिए मैंने पूछा था।
हाँ नहीं नहीं बोले अच्छा पूछो, पूछने चाहिए। <laughs>
अ, धन्यवाद प्रणाम। जी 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 जी, तो यहाँ में मतलब, अ, ऐसे समझ सके कि जो एक तो भक्ति की महात्म्य बतायो कि भक्ति सबसे श्रेष्ठ है और वो भक्ति के द्वारा प्रभु रस सामने रेसिप्रोकेट करके रस भी दे रहे हैं, रसदान कर रहे हैं जो उत्कृष्ट रस है। तो जो जैसे आपने एक समझाया हो तो कि भोग्य भोक्ता भाव के जहाँ पर गुण स्त्री भाव प्रभु को जो है वो प्रकट हो रहे है, मतलब वेणु पूरे वेणुनाद में अ, जो भोग्य भोक्ता भाव को है, और या के लिए ही ये मतलब, अ, प्रमेय बल, अ, अ, श्रेष्ठता बताइए क्योंकि वो भोग्य भोक्ता भाव कहीं शास्त्र में प्रमाणित नहीं किया है, पर वो प्रमेय बल के द्वारा ही हो सके। और, अ, दूसरो चीज कि वहां पर फिर प्रभु श्रीपति है तो वो श्रीपति को भी, क्योंकि वो प्रभु वहां पर भोग्य भाव से रह रहे हैं तो श्रीपति को भी पद प्रभु छोड़ के हीनाधिकार को भी वैसे ही अंगीकार कर रहे हैं, तो वैसे पूरा समझना मतलब इसके लिए वो प्रमेय बल वैसे ही पूरो जे जे पूरो लेनो कैसे वो समझ
वैसे लेना बराबर है, वैसे लेना सही है।
इस, इसीलिए हीनाधिकार को भी बात आ रही है कि वो भी प्रभु छोड़ रहे हैं।
हाँ बराबर, सही बात। तो मैं समझू कि अपन ने इन कार्यक्रम को एट लेंथ डिस्कशन कियो और या को स्वारस्य अपन समझ पाए। और नेक्स्ट में सो अपन श्लोक महाप्रभु जी को लेंगे नेक्स्ट वेणुगीत में। और यहाँ में भी महाप्रभु जी जो हैं बहुत फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध कारिकाएं हैं, भगवता सह संलापो, दर्शनम मिलितस्य च, ये जो कारिकाएं महाप्रभु जी की हैं ये अपने को कंठस्थ होनी चाहिए, ऐसी कारिकाएं हैं। ये पहले के सारे प्राचीन वैष्णवन को जो मैंने पढ़ते थे उनको सारी ये कारिकाएं कंठस्थ थी। या के लिए ये कारिकाएं अपन को ध्यान से अपन देखेंगे। तभी तो सातवां श्लोक वेणुगीत प्रारंभ ही भयो है अभी तक। अभी तक अपन ने खड़े हो पीठिका देखिए, आप समझो अपने इतने श्लोक गए हैं, अपने इतने लेक्चर्स में अपन ने खाली पीठिका देखी है। वेणुगीत तो वास्तव में जो क्रीम है वो अब प्रारंभ होएगा।
कि अब क्या और क्या बात आ रही है, ये बात अपन ने समझ ली पूरे वेणु गीत में। अब मुझको लगे आपको बहुत सारी बातें क्लिक भई होंगी। ये आज के जो महाप्रभु जी ने पीठिका और, और वेणु पूरण और स्वच्छंद वृंदावन विहार ये जो पूरा बतायो, वासु तुमको आखो पिक्चर क्लियर आएगा, एक पैनोरामिक वेणु गीत को एक पैनोरामिक व्यू तुमको आगे होएगा दिमाग में। यही महाप्रभु जी के व्याख्यान की खूबी है कि महाप्रभु जी हर बात पहले शॉर्ट में बता दे हुए हैं, फिर वाको विस्तार करें। और मुझको ये महाप्रभु जी को ढंग जो है बहुत ज्यादा पसंद है महाप्रभु जी को ये प्रकार। तो महाप्रभु जी के चरणारविंद में नमन करते हुए आज को यहाँ रखें अपन और आश्रय को पद करें। तो हाँ, मेरी पुस्तक नीचे, अच्छा नीचे चली गई, कोई बात नहीं। आश्रय को पद करें। चरण शरण ब्रजराज कुंवर के, चरण शरण ब्रजराज कुंवर के, हम विधि अविधि कछु नहीं समुझत, रहत भरोसे श्री मुरलीधर के। चरण शरण ब्रजराज कुंवर के, रहत आसरे ब्रजमंडल में, पूजा छाह श्री गिरिवर धर के। प्रभु मुकुंद माधव सुखदाई, हाथ बिकान श्री राधावर के। चरण शरण ब्रजराज कुंवर। सभी वैष्णव को मेरे ऐसा हृदय भगवत स्मरण।